बिल्कुल, सबसे पहले ध्यान रखेगा कि जो आज हमरी कैबिनेट है, कैबिनेट की बैठक है सुबह ग्यारा बजे, फिर पावर ग्रीड है, पावर ग्रीड में जो बोर्ट 11,000 जुटाने के लिए विचार करेगा, पैसालो डिजिटल जिसमें प्राइवेट प्लेस्मेंट के जरीए जो फंड जुटाने पर विचार किया जाएगा, सैट को अटोमेटिव जिनके क्वाटली रिजल्स आएंगे Q4, FI22 के, उसके साथ साथ Great Eastern Shipping पर ध्यान रखेगा, जिनका बाइबैग आज से बंध हो जाएगा, और एक चेंज इन प्राइस बेंड है, जिसमें from 20% to 10% है, EKI Energy Services है, अब खबरों पे और अपडेट्स पर, जिसमें बजाज फिनेल, जिनका Q1, FI23 का अपडेट आतावा दिखा है, उनके डिपॉजिट्स जो है, वो लगबग 22% बढ़ कर आते वे दिखे हैं, वहीं अगर आप AUM की बात करेंगे, AUM लगबग 31% बढ़ कर आत करी है, कि उसमें हो सकती है, उसी के साथ साथ जो सफोला जो उनका ब्रांड है, उसमें भी वॉल्यूम का गिरावाट है, हाला कि जो पैराशूट है, वहाँ पर वो बोल रहे हैं कि वहाँ पर कम गिरावाट देखने को मिलेगी, Tata Motors पर अपडेट आता हाँ, बोम्बेः हाइकोट का एक ओर्डर है, जिसमें बेस्ट के 2100 सो इलेक्ट्रिक बसो का टेंडर रद्ध कर दिया गया है, और बोम्बेः हाइकोट ने बेस्ट से टेंडर फिर से जारी करने को कहा है, और इस बोली में Tata Motors फिर से बिट कर सकता ह साथिया इंडस्ट्रीज पर ध्यान रखीगा जिसमें उनको एक और मिलता वा दिखा है वो लगभग 105 करोड का एक और मिलता वा दिखा है और यह textbook छपाई के लिए उनको इक और मिलता वा दिखा है Biocon Limited जिसमें Bangalore में नई Biologic Manufacturing Facility को EUGMP एक Certification है वो उनको मिल चुका है Tejas Network जिसमें Sankhya Labs के लगभग इन्होंने 61,00,000 शेर्ज जो हैं वो लगभग 276 करोड में खरीदे है Spice Z जो कल एक दिक्कत आई थी आज भी कल की वाते ये भी Q400 एक Aircraft है जिसमें Wind Shield का बहरी पैनल में वो टूटा है उसके करण हालकि जो landing है वो मुंबई में सुरक्षित हो चुकी है पर ये एक ही दिन में दूसरा मामला आतावा दिका है और अन्त में West Life Development पर दियान रखीगा जिसमें IC से Prudential Life ने लगभग 2% इसेदारी बेची है अर्मान थैंक यू सो मच हमारे साज उड़ने के लिए बताने के लिए कि आज ख़बरों के दम पर किन stocks and sectors पे रखनी है नजर